उन सारी जगहों से तुम इसलिए निकल पाए हो क्योंकि मैं तुमसे बेहद प्यार करता हूँ और तुम्हारी रक्षा करता आ रहा हूँ। ये बात तुम्हारे दुश्मन भी समझ गए हैं कि चाहकर भी तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर पाते। अब जितनी जल्दी तुम समझ जाओ, वो तुम्हारे लिए अच्छा होगा। क्या लगता है तुम्हें कि मैं फ़कीर हूँ? लेकिन जानते हो, मैं जो आशीर्वाद देना चाहूँ, बस एक पल में ज़िंदगी बदल कर रख सकता हूँ। मुझे दूसरे पल की भी, दूसरे मोहलत की भी ज़रूरत नहीं है। बस एक पल मेरे लिए काफ़ी है। लेकिन मैं तुम्हें मेहनत करने क्यों छोड़ता हूँ जानते हो? क्योंकि जिस दिन तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी का फल मिलेगा, उस दिन तुम्हें मेरे होने का तो एहसास होगा ही, मेरी लीलाओं की भी अनुभूति होगी। पर तुम्हारा, तुम्हारे ऊपर जो विश्वास बनेगा ना, वो तुम्हें आगे की ज़िंदगी जीने के लिए और मज़बूत करेगा, क्योंकि तुम मुझे खोजते हो, पर मैं तो तुम में हूँ। यही तो मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ कि जब मैं तुम में हूँ तो तुम अपने ऊपर विश्वास रखो, क्योंकि मैं हूँ वहाँ। और हर समय कम है, थोड़ा है, थोड़ा और होता, बस बंद करो ये सोचना। क्या जब ज़रूरत पड़ी थी तो पैसे नहीं थे क्या तुम्हारे हाथों में? क्या जब ज़रूरत पड़ी थी तो लोग आए नहीं थे क्या तुम्हारी मदद के लिए? निकल गए थे ना वहाँ से। तो फिर अगर आगे कुछ हुआ तो साईं संभाल लेंगे। पर इस वक्त ज़रूरी ये है कि ज़रूरत से ज़्यादा लालच मत करना। मैं तुम्हें सिर्फ यही समझाना चाहता हूँ। और उम्मीद किसी और से मत रखना, हाथ किसी के आगे मत फैलाना। मैं जानता हूँ कि मुझसे मिलने के लिए तुम्हें बहुत सारी अड़चनें आ रही हैं, लेकिन आज इस पल इस बात के लिए सुनिश्चित हो जाओ कि तुम्हें मुझसे दूर कहीं नहीं जाना है। काले जादू की भी समस्या है मेरी उदी। सच्चरित्र के परायण से सबकी ज़िंदगी में खुशियाँ और रौनक आएंगी, और तब वो खुशी से तुम्हें जो तोहफ़ा देंगे उसे स्वीकार करना। ये समझना कि तुम्हारे साईं की तरफ से तुम्हारे लिए छोटा सा भेंट है।